हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम प्लांट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने वाले हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये वीडियो भले ही छोटी है लेकिन इसमें ऐसे पॉइंट दिए हुए हैं जिनमें से क्वेश्चंस हर साल पूछे जाता है, इसलिए आपको इन सभी पॉइंट्स को अच्छे से देखना है। तो देखिए, सबसे पहले हम देखते हैं अब्सेंट इन Gymnosperm, यानी कि Gymnosperm में क्या-क्या नहीं पाया जाता। तो देखिए, जिम्नोस्पर्म्स में xylem fibres, xylem vessels, companion cells and sieve tube, ये चारों नहीं पाए जाते हैं, तो आपको इसे नोट कर लेना है। और इसके साथ में जिम्नोस्पर्म्स में फ्लावर्स भी नहीं पाए जाते हैं, तो ये आप जानते होंगे। और इनके जो ओव्यूल्स होते हैं वो नेक्ड होते हैं। अब आते हैं monocot में, तो यहाँ पे है अब्सेंट इन monocot, यानी कि monocot में क्या-क्या नहीं पाया जाता। तो आपको एग्जाम में क्वेश्चन मिलेगा और उसमें चार ऑप्शन मिलेंगे कि monocot में इनमें से क्या नहीं पाया जाता या फिर Gymnosperm में क्या नहीं पाया जाता, तो आप आंसर लगा सकते हैं। तो देखिए, monocot में phloem fibre, phloem parenchyma, vascular cambium, secondary growth and shoot hairs यानी कि ट्राइकॉम्स नहीं पाया जाता है। आपको इन सभी को याद रखना है। इसके अलावा आपसे पूछा जाता है कि जाइलम फाइबर और फ्लोएम फाइबर्स को क्या कहते हैं। तो देखिए, जाइलम फाइबर्स का दूसरा नाम होता है वुड फाइबर्स। ये ब्रांच एंड अनब्रांच दोनों तरह के होते हैं, जबकि फ्लोएम फाइबर का दूसरा नाम होता है बास्ट फाइबर और ये केवल अनब्रांच्ड होते हैं। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा यहाँ पे हमने जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स में कुछ अंतर दिए हैं जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, जिम्नोस्पर्म्स में जाइलम वेसल्स अब्सेंट नहीं पाए जाते, कंपेनियन सेल्स अब्सेंट नहीं पाए जाते, जबकि एंजियोस्पर्म्स में ये दोनों पाया जाता है। इसके अलावा जिम्नोस्पर्म्स में कोन पाए जाते हैं जो कि एंजियोस्पर्म्स में नहीं पाए जाते। जिम्नोस्पर्म्स में फ्लावर नहीं पाए जाते हैं जबकि एंजियोस्पर्म्स में फ्लावर्स पाए जाते हैं। जिम्नोस्पर्म्स के ओव्यूल्स नेक्ड होते हैं जबकि एंजियोस्पर्म्स के ओव्यूल्स कवर्ड होते हैं जो कि ओवरी के इनसाइड में रहते हैं। एंड जिम्नोस्पर्म्स में स्टाइल एंड स्टिग्मा नहीं पाए जाते जबकि एंजियोस्पर्म्स में ये दोनों पाया जाता है। जिम्नोस्पर्म्स में डबल फर्टिलाइजेशन नहीं पाया जाता है जबकि एंजियोस्पर्म्स में पाया जाता है। एंड जिम्नोस्पर्म्स का एंडोस्पर्म हैप्लॉइड होता है यानी कि एन होता है, जबकि एंजियोस्पर्म्स का एंडोस्पर्म थ्री एन यानी कि ट्रिप्लॉइड होता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए हैं जैसे कि in gymnosperms the male and female gametophyte do not have an independent free living existence, यानी कि जिम्नोस्पर्म्स में मेल और फीमेल गैमेटोफाइट का फ्री लिविंग एग्जिस्टेंस नहीं पाया जाता है। Pinus is a monoecious plant. Pinus एक मोनोसियस प्लांट है क्योंकि इसमें मेल एंड फीमेल कोन्स एक ही प्लांट पर डेवलप होता है। तो हम कुछ क्वेश्चन भी देख लेते हैं। पहला question, the gametophyte is not an independent free living generation is, यानी कि इनमें से किसका gametophyte independent free living generation में नहीं पाया जाता? पोलिट्रिकम, एडियंटम, मार्केंशिया या फिर पाइनस। तो आप जानते हैं जिम्नोस्पर्म्स का गैमेटोफाइट फ्री लिविंग जनरेशन में नहीं पाया जाता है। तो यहाँ पे पाइनस एक जिम्नोस्पर्म है, तो हमारा आंसर होगा यहाँ पे डी।
इसके बाद in which of the following gametophyte is not independent free living, तो ये सेम क्वेश्चन है जो कि 2015 में NEET में आया था, तो हमारा आंसर होगा बी पाइनस। Then इसके बाद which one of the following is monoecious, इनमें से कौन मोनोसियस है? मार्केंसिया, साइकस, पाइनस या फिर डेट पाम। तो आप जानते हैं पाइनस एक मोनोसियस प्लांट है क्योंकि इसमें मेल एंड फीमेल कॉन्स एक ही प्लांट पर पाया जाता है। Which one of the following plant is monoecious, तो ये क्वेश्चन दोबारा 9 में भी एंड 10 में भी आया हुआ है, तो इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इसका आंसर होगा ए पाइनस। Then इसके बाद which of the following plant produces seed but not flowers, इनमें से ऐसा कौन सा प्लांट है जो कि सीड तो प्रोड्यूस करता है लेकिन फ्लावर्स प्रोड्यूस नहीं करता है? मेज, मिंट, पीपल या फिर पाइनस। तो आप जानते हैं Gymnosperms में फ्लावर्स नहीं पाए जाते, तो हमारा आंसर होगा यहाँ पे D Pinus. Cycas has two cotyledon but not included in angiosperms because of. Cycas के पास दो कॉटिलेडन होते हैं, उसके बावजूद भी इसे एंजियोस्पर्म में इंक्लूड नहीं किया गया, क्यों? Naked ovules, seems like monocot, circinate taxus या फिर कंपाउंड लीव्स। तो आप जानते हैं Gymnosperms में ओव्यूल्स नेक्ड पाया जाता है, तो हमारा आंसर होगा यहाँ पे ए नेक्ड ओव्यूल्स। तो यहाँ पे हमने प्लांट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखे हैं जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे भी हम इस तरह की वीडियोस आपके लिए बनाते रहेंगे। Thank you.